अपने पोन में बहुत चाहिए अपने अप्लीकेशन को इंस्टॉल नहीं कर पाते होंगे जब आप इंस्टॉल करने जाते होंगे तो आपको लिखता होगा Lightning Storage Full है हम इसे इंस्टॉल नहीं कर सकते हैं तो अगर आप अपने phone में अपने मन चाहे अपने favorite apps को install करना चाहते हैं वो भी बिना किसी storage के जंजट के तो आज मैं आपको एक ऐसी solution दूँगा जिससे आप अपने favorite apps को install कर सकते हो जिहां दोस्तों ये तब possible होगा जब आप अपने phone में अलग से कोई SD card योज करते होंगे तब क्योंकि आज मैं आपको अपने phone में एक ऐसी setting बताऊंगा जिससे कि आप अपने Google Play Store से सीधे app को अपने external SD card के अंदर download कर सकते हो तो ये सब तब होगा जब आप इस वीडियो को last तक देखेंगे और उससे पहले आप इस वीडियो को कर दीजेगा एक like चैनल को कर दीजेगा subscribe और इस घंटी को on कर दीजेगा तो सबसे पहले आपको जाना होगा अपने phone के सेटींग में सेटींग में जाने के बाद आपको जाना है अपने phone के about section में अबाउट में जाने के बाद यहां पे आपको दिखेगा MIUI वर्जन अगर आपका सौमी का फोन है तो आपको MIUI वर्जन दिखेगा अगर आपका कोई और फोन है तो वहां पे आपको ब्यूल्ड नंबर दिखेगा तो आपको उस option पे 4 से 5 बर आपको टैप करना है तो यह मेरा already developer option on है तो यहां पे देख सकते हैं यह लिख दिया कि आपका on है आपका अगर on नहीं होगा तो आप इस तरीके से click करेंगे और उसके बाद आप यहां पे back करेंगे back करने के बाद additional setting में अगर आप जाएंगे तो यहां पे आपको दिखेगा developer option इस option में आपको चले आना है और आने के बाद सबसे पहले आपको इस setting को on करना होगा अगर आपका off होगा तो सबसे पहले आप इसे कर लिजेगा on करने के बाद यहां पे आप इसे ok कर दीजे आपको अब नीचे scroll करके आज आना है एकदम last में आना है और last में आने के बाद यहां पे आपको एक option दिखेगा force allow app to write on external storage और यहां पे आप देख सकते हैं max any app eligible to be retained to your external storage यानि कि अगर आप इस setting को on कर देंगे तो अब जितने भी आप अपने google play store से application को install करोगे तो जो भी उसके files होगे जो भी उसकी storage होगी वो अब से आपके external storage में save करेगा तो यानि कि अगर आपका internal storage बहुत कम है और आप अपने phone के external storage में application को install करना चाते हैं तो आप इस setting को on करके यह चीज को आप कर सकते हैं और यह सब जो process है वो आपको बिना किसी root access के ही आपका काम करेगा सिर्फ आपको developer option on करना है और इस setting को on कर देना है तो अगर आप इतना कर देंगे तो अब से आपके सारे application प्ले इस्टोर से सीधा आपके SD card में download होने लगेगा तो अगर आपको यह वीडियो पसंद आई होगी तो जरूर से इस वीडियो को like कीजेगा और ऐसे ही informational वीडियो के लिए आप हमारे चैनल को subscribe कर सकते हैं